आपने इस वीडियो को इतना त्यार दिया है तिना सपोर्ट किया है और आपको इस वीडियो पसंद आई है यह जाने को मिजे बहुत ज़्यादा खुशी हुई है यह इस वीडियो का ही next पार आप समझ सकते हैं कि कमेंट बॉक्स में काफी साए लोगों के कमेंट आये थे कि ह हमें अगर कोई website ऐसी मिल जाती है जो की genuine नहीं है तो हम उसको report कैसे करेंगे तो इस वीडियो में हम वही चीज कवर करने वाले हैं सिर्फ वही नहीं है अगर आपको कोई और भी चीजे दिखती है एक website where like ads like any other malicious activity तो आप उसको कैसे report कर सकते हैं वह सब कुछ में इस वीडि दिख जाती है जो कि आपको पता चल गया है कि यह fraud है या फिर यह सही नहीं है तो आपको आप उसको report कैसे करेंगे तो Google ने काफी सारी facilities ऐसी दे रखी है Google support के नाम जिसको आप use कर सकते हैं किसी भी website की किसी भी activity को report करने के लिए चाहे वो ads हो चाहे वो पूरी website ही क्यों ना grab करने में किसी की information को collect करने में इन्हें illegal हुए तो वहाँ पर आप उस website को report कर सकते हैं आपको कुछ ऐसा page दिखाई देगा जितनी भी चीज़े मैं इस वीडियो में बता रहा हूं सबके link मैं आपको नीचे description box में दे दूँगा तो देखें यहाँ पर आपको ऐसा एक page fraud है आप उसका URL copy कीजिए और यहाँ पर paste कर दीजिए उसके बाद नीचे आपको इस website के बारे में कुछ और information देनी है कि आपको क्या चीज ऐसी लगी यह website आपको लगता है कि fraud है या फिर आप इसके बारे में कुछ और लिखना चाहता है तो आप लिखके submit कर दीजिए फिर Google इस website को review करेगा और अपने साफ से inspection लेगा तो यह आप एक अच्छा step ले सकते हैं as a responsible citizen किसी fraud website के against अगर आप चाहते हैं कि website internet से हट जाए और किसी और को harm ना करे तो यह हो गया एक simple website को report करना अब हम बात करते हैं थोड़ी और चीज़ों की जैसे सबसे पहले हम बात करते ह है एड की अब देखा हुआ जोब आप किसी website पर जाते हैं तो आपको काफी सारे ads दिखाई देते हैं काफी सारे ads pop up होते हैं तो वह ads को दिखाने के लिए Google AdWords को payment करते हैं लोग जिससे उनका advertisement हो सके पर ऐसी जगाओ पे काफी सारे लोग क्या करते हैं कि महां पे कुछ ऐस ads डाल देते हैं जिस पर आप click करते हैं तो आपके computer की information जा सकती है या फिर आपके system की personal information जा सकती है just on one click यह मैंने इस वीडियो में काफी अच्छे से चीज़ें बताई हुए आप इस वीडियो को भी जाकर देख सकता है और आपने अपकर नहीं देखी है तो महां पे इस च support की ज़रत पड़ेगी इसका नाम होता है bending advertisement rule यहां यह Google ने ऐसी support दे रखी है जहां भी आपको कोई भी ad advertisement देखता है जो की ठीक नहीं आपको लग रहा है कि यह कुछ suspicious activity है यह एक page है Google इसका नाम है feedback adword page जिसको आप visit करके वहां पर report कर सकते हैं यह page पर click open करेंगे तो option click करना है कि आपको क्या problem है क्या आप चीज नोटिस किया है उसके बाद जब यह click कर देंगे महाँ पर form भरने का option आएगा उस form को भर देंगे तो महाँ पर आप ऐसे report कर सकते हैं एक किसी भी ad को adword को किसी भी website पर फिर Google उसको review करेगा और अपने according action लेगा दूसरी हम बात क काफी सारे victim आपने देखा है इस website से काफी आपको सुनने को मिला है कि इस website ऐसा हो रहा है आपको यहां पर visit करना है इसका नाम है internet crime complaint center यह भी एक Google support से ही affiliated है यहां पर आपको जब विजिट करेंगे तो आपको यह तीन option दिखाई दे रहे होंगे आप जहां चाहें वहां complaint कर सकते हैं और अपनी रिपोर्ट समिट कर सकते हैं बहुत जल्दी यहां पर action लिया जाए रहा है कि आपके सारे victim ऐसे आप देख सकते हैं इसके पैसो का fraud मिलता है या फिर आपकी personal information leak हो जाती है या एकसेटरा एकसेटरा तो आगे बात करते हैं copyright issue की मतलब आपकी अपनी खु की महनस से grow किया है उसके बाद आपको दिखता है कि किसी ने आपका जो content है वो copy कर दिया है ऐसे में क्या होते है Google का algorithm कभी कभी यह नहीं catch कर पाता है और काभी सारे लोग एक दूसरे की चीज़े copy करके अपनी website पर डालते रहते हैं तो कभी-कभी आपको अगर ऐसी कोई ची है इसका सबके link आपको नीचे description box में मिल जाएंगे आपको सबसे पहले क्या करना है उस website के owner के बारे में पता करना है कि website का owner कौन है website की information आपको निकाल लिए जिससे आप report कर सके हैं direct owner से contact कर सके हैं आपने हमारा content है वो copy किया है अगर वो तब भी इस चीज़ से agree नहीं करता है या फिर आपका अपने content वो डिलीट नहीं करता है तो आप फिर उस website को report कर सकते हैं पर पहले आपको उस content उस website के owner की information website की information को रीच करना होगा तो वहाँ पर आप क्या करेंगे एक website है who.is जिहां आपको इस page को आपको दिखाई दे रहा हूगा इस page को आपको विजिट कर करना है महाँ पर website के URL डाल देना है और महाँ पर website की सारी information आपके सामने खुल के आ जाएगी जैसे domain name IP address कुछ भी एक चीछ डाल देते हैं तो आपको website की information मिल जाएगी सार website के domain name अलग होता है इसलिए हम .com से उसको हम किसी domain name को खरीगते हैं यह यह एक reason होता है तो महाँ प वीडियो या photos हैं जो की internet पर किसी ने viral कर दी हैं तो वहाँ पर आप क्या करेंगे आपको क्या step लेना चाहिए या ता आप cyber crime department को contact कर सकते हैं बट वह एक थोड़ा लंबा मैटर हो जाता है यहाँ पर आप Google से भी support ले सकते हैं Google ले यह support भी दिया हुआ है पर कावी सारे लो आपको description box मिल जाएगा इस page को visit करके आपको यहाँ पर जाके उस website के बारे में या उस image वीडियो के बारे में रिपोर्ट कर देना है आपको सारे options मिल जाएंगे रिपोर्ट करने के अगर आपको किसी और की वीडियो भी दिखती है तो महाँ पर भी रिपोर्ट कर सकते हैं क तो next जो हमारा रिपोर्टिंग टेक्नीक है वो है terror threats यहाँ पर गूगल ने और government of India ने यहाँ पर एक साथ connect करके website को develop किया है यहाँ पर इसका नाम है department of homeland security इस website पर जाके आप यहाँ पर report कर सकते हैं किसी भी ऐसी activity को आपकी internet इस website पर जियाएड पर या कहीं भी ऐसी activity आपक सकते हैं आपकी कोई भी information यहाँ पर खुद की personal information ओपन नहीं की जाएगी और आपको पूरा support और उस website के खिलाब strict action लिया जाएगा और तुरांट उसकी इसको हटा दिया जाएगा internet पे से क्योंकि आपको पता है कि अहाच कल के टाइम में बहुत सारी videos, photos, articles ऐसे हैं internet पे जो की provoke करने के लिए यूज की जाते हैं especially youth को और और लोगों को भी which is related to some terrorism activities तो आपको इस चीज का ध्यार रखना है और आपको as a responsible citizen जितनी भी reporting techniques बताएगे सबको follow करना है जब भी आपको कोई चीज दिखाएदे आप सीधा report जाके कर सकते हैं आपको वीडियो यूज को लगी हो और आपको वीडियो पस्काइब कीजिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जल्दी मिलता है वो नेक्स वीडियो के साथ थेंगे सो मच